हेलो प्यारे बच्चों, बेटा आज हम सीखेंगे हमारे जो रैशनल नंबर्स होते हैं उनकी हम एडिशन और उनका सब्ट्रैक्शन हम कैसे करते हैं। बेटा चलो देखते हैं। जैसे हमारे दो नंबर है, एक वन प्लस फाइव में क्या ऐड करना है हमें, वन प्लस फाइव ऐड करना है। बेटा इसमें क्या है, हमारा डिनोमिनेटर सेम है, तो इसमें हम क्या करते थे, न्यूमरेटर को आपस में डिनोमिनेटर हमारा सेम रह जाता था और न्यूमरेटर को हम ऐड कर देते थे, वन प्लस वन टू, ये हमारा आ जाता था आंसर। बेटा इसमें हम सीखते हैं कि हमारा पहले जो रेशनल नंबर्स होता है वो तो सभी बच्चों को पता है क्या होता है, वो नंबर जिसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं उसको क्या बोलते हैं बेटा, रैशनल नंबर बोलते हैं। अब बेटा देखते हैं कि इसमें हमें क्या दे रखा है। बेटा जैसे हम क्लास में टेस्ट लेते हैं, जैसे सोचो 20 नंबर का टेस्ट है बेटा हमारा, 20 मार्क्स का टेस्ट है, तो नीचे क्या लिखता है टीचर, 20 नंबर लिखता है। इस ऊपर बच्चे के इसमें जैसे किसी के 18 नंबर आए, तो इसका क्या मतलब हुआ बेटा, टोटल कितनी चीज़ थी 20, उसमें से कितने आए आपको 18। ऐसे ही हम यहाँ पे रैशनल नंबर्स में लिखते हैं। देखो बेटा जैसे इसमें हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें क्या दे रखा है, एक सिचुएशन दे रखी है, उसमें क्या दे रखा है, Pintu gave two upon three part two third part of his chocolate to his friend, यानी पिंटू के पास कोई चॉकलेट थी, उसमें कितने हिस्से थे, तीन हिस्से थे, ये दिखा रखे हैं। उसमें से उसने अपने फ्रेंड को कितने दे दिए, दो हिस्से दे दिए, जो कि हमने कलर कर रखे हैं, ठीक है। फिर वो कहता है कि उस चॉकलेट का वन अपॉन फिफ्थ पार्ट उसने अपनी सिस्टर को दे दिया है, यानी चॉकलेट के कितने हिस्से, पांच हिस्सों में से एक हिस्सा जो ये कलर कर रखा है उसने अपनी सिस्टर को दे दिया। अब पूछता है कि उसने दोनों को कितनी चॉकलेट दी और अब उसके पास कितना रह गया, ठीक है बेटा। तो बेटा इसे सोल्व करने का तरीका देखते हैं। जैसे इसमें हमारा क्या है बेटा, डिनोमिनेटर अलग है। जैसे हम मानते हैं उसके पास उसने टू, उसके पास टू थर्ड चॉकलेट उसने किसको दे दी, अपने फादर को दे दी, और ऐड करते इसमें, और वन अपॉन फाइव चॉकलेट उसने किसको दे दी, अपनी सिस्टर को दे दी। तो बेटा इस कैल्शियम कितना है, फिफ्टीन। थ्री के टेबल में फिफ्टीन का बात है फाइव पर, तो ऊपर फाइव से मल्टीप्लाई टेन, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आते हैं थ्री पे, तो ऊपर थ्री से मल्टीप्लाई, यानी आंसर कितना है हमारा थर्टीन अपॉन फिफ्टीन। तो इसका मतलब हुआ बेटा टोटल चॉकलेट कितनी थी, फिफ्टीन, और उसने अपने फादर को और सिस्टर को टोटल कितनी दे दी, थर्टीन। तो अब उसके पास कितनी रही बेटा, टू अपॉन फिफ्टीन चॉकलेट रही। ये, ये तो उसके पास रह गई और इतनी चॉकलेट उसने अपने फादर को और सिस्टर को दे दी, ठीक है बच्चों। अब बेटा इसी तरह से हम देखते हैं ये फोर्थ क्वेश्चन जो यहाँ पे दे रखा है।
ये वाला फोर्थ क्वेश्चन, इसमें कहता है कि अगर आपके पास कोई पेज है उसका आपने वन अपॉइंट टू हिस्सा पिंटू को दे दिया और उसी का and one upon four part उसका किसको दे दिया आपने, चिंटू को दे दिया। तो अब आपके पास कितना पेज बचा, कितना पेज का पार्ट बचा? तो बच्चों टू और फोर का एलसीएम कितना आएगा, फोर। टू के टेबल में फोर कब आता है, टू पे तो ऊपर टू से मल्टीप्लाई प्लस फोर के टेबल में फोर वन पे आता है तो ऊपर वन से ही मल्टीप्लाई, तो कितना रह गया बेटा, थ्री अपॉन फोर आंसर आ गया। यानी हमारे पास जो पेज था उसका हमने थ्री, तीन हिस्से दे दिए और अब कितना हिस्सा रह गया हमारे पास, वन अपॉन फोर। ठीक है बेटा, तो इससे क्या पता चला हमारा कोई पेज था उसके कितने हिस्से थे, चार हिस्से थे। जैसे बेटा ये हमारा पेज था, इसमें मैं चार हिस्से बना देता हूँ, एक दो तीन चार। इसमें से हमने क्या करा बेटा, तीन हिस्से तो दे दिए और अब कितना हिस्सा रह गया हमारे पास, ये वाला हिस्सा रह गया। ठीक है बेटा, तीन बटा चार हिस्सा तो हमने दे दिया और हमारे पास कितना रह गया, एक बटा चार हिस्सा रह गया। ये इसका आंसर है। ओके बच्चों, बेटा किसी भी बच्चे को कोई भी परेशानी आती है तो वो मुझसे बेटा पूछ सकता है। ओके, थैंक यू बच्चों।